हेलो my dear friends, आज हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर trigonometry का क्लास टेंथ Exercise 8.1 का। यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन क्या कहता है, given 15 cot A equal to 8, find sine A and sec A. हमारे पास दिया गया है cot A 15 cot A 15 cot A equal to 8 के बराबर। हमें पहले निकालना है साइन ए और सेक ए। इसके लिए पहले हम बनाएंगे एक राइट एंगल ट्रायंगल। यहाँ पर मैंने लिया है right angle triangle A B C. यहाँ पर हमारे पास दिया है कॉट ए, इसका मतलब हमारे पास हमें एक्यूट एंगल लेना है ए, ए को कंसिडर करना है। आप हम यहाँ पर ए यहाँ भी लिख सकते हो, यहाँ भी लिख सकते हो, आपकी मर्जी। लेकिन हमारे पास ट्रायंगल कहाँ पे है, हमारे पास ट्रायंगल हम सी या बी पे राइट एंगल रखेंगे, ए पे नहीं रख सकते क्योंकि हमें दिया है ए है एक्यूट एंगल। यहाँ पर रखेंगे right angle triangle at B, B पे मैंने रखा है, ए यहाँ रखा है। आप यहाँ देखिए ए के जो अपोजिट में आएगा वो हो गया परपेंडिकुलर, ए का जो एडजेसेंट है वो आएगा बेस, और बी जो 90 डिग्री है इसके अपोज में हो गया हाइपोटेन्यूज। हम लेंगे यहाँ पर सोल्यूशन में, पहले हम लेंगे यही right angle triangle. Let us consider a right triangle A B C right angled at B. हमारे पास क्या दिया है, we have given 15 cot A equal to 8। हमें पता है कोई भी रेशो वो होता है कंपैरिजन बिटवीन दो साइड्स। यहाँ पर एक ही साइड है, हमें क्या चाहिए, यहाँ कॉट ए हम रखेंगे ऐसे कॉट ए इक्वल, ये 15 हमें इस साइड ले होगा 8, ये 50 हम मल्टीपल में इस साइड हो जाएगा डिवाइड। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखेंगे हम, हम लगाएंगे कॉट किसके बराबर होता है, पहले हम देखेंगे some people have curly black hair to present beauty. हमें पता है कि जो कॉट है वो रेसिप्रोकल है टेन का, टेन होता है परपेंडिकुलर डिवाइड बाय बेस, ये होगा बेस डिवाइड बाय परपेंडिकुलर, हो गया बेस डिवाइड बाय परपेंडिकुलर। अब हम देखेंगे जो हमने ट्रायंगल ली है A B C right angle at B, इसमें हम देखेंगे बेस कौन सी है, हमें ए एंगल कंसिडर करना है, बेस हो गई ए बी, इसका मतलब which implies A B divide by perpendicular, perpendicular हो गया बी सी, ये बराबर है एट डिवाइड बाय फिफ्टीन। अब हमारे पास क्या है, यहाँ पे जो ए बी है वो बन गया, ए बी बन गया एट के बराबर, बी सी बन गया फिफ्टीन के बराबर। हम लेंगे ए बी हमारे पास है एट और बी सी है फिफ्टीन। अब हमें निकालना है third side, third side A C, ये में हाई हाइपोटेन्यूज, हम लगाएंगे पी जी टी, हम लेंगे by P G T. P G T क्या कहती है, hypotenuse square equal to Base square plus perpendicular square. Hypotenuse हमारे पास यहाँ कौन सा साइड है, यहाँ पर हम देखेंगे ट्रायंगल में वो है ए सी, हो गया ए सी का स्क्वायर, बेस है हमारे पास ए बी, हो गया ए बी का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर है बी सी, बी सी का स्क्वायर। अब देंगे हम ए से हमें निकालना होगा, ए से हम यहाँ पर निकालेंगे, ऐसे रखेंगे। ए बी हमारे पास एट हो गया, एट का स्क्वायर प्लस बी सी कितना है हमारे पास, बी सी हमारे पास फिफ्टीन हो गया, फिफ्टीन का स्क्वायर। चलते हम आगे, हो गया हमारे पास ए सी स्क्वायर इक्वल एट का स्क्वायर हो गया सिक्सटी फोर, फिफ्टीन का स्क्वायर होता है टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब हम इन दो को ऐड करेंगे, हो गया A C square equal to sixty four plus two hundred twenty हो गया टू हंड्रेड एटी नाइन हो गया। ए सी हमारे पास आएगा under root of two eighty nine. A C equal to two hundred eighty nine किसका स्क्वायर है, सेवनटीन का हो गया, सेवनटीन का स्क्वायर, स्क्वायर और रूट कैंसिल, ए सी हमारे पास निकला सेवनटीन। यहाँ पर हम लगाएंगे अब ये हमारे पास ए सी है, ए सी हो गया सेवनटीन। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना साइन ए और सेक ए। अब हम निकालेंगे पहले साइन ए, या साइन ए, साइन हमें पता है परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज। यहाँ पर हम देखेंगे ट्रायंगल में परपेंडिकुलर कौन सा हमारे पास साइड है, परपेंडिकुलर हमारे पास से बी सी हो गया, B C divide by hypotenuse से ए सी। अब हमारे पास है बी सी है फिफ्टीन, ए सी है सेवनटीन, ए बी है एट। हम लगाएंगे यहाँ पर वैल्यू, परपेंडिकुलर बी सी हो गया फिफ्टीन डिवाइड बाई सेवनटीन। अब लेंगे हम कौन सा सेक ए, सेक होता है बराबर कॉस का रेसिप्रोकल, कॉस हमारे पास है बराबर बेस डिवाइड बाय हाइपोटेन्यूज, ये होगा hypotenuse divide by base. Hypotenuse किसके बराबर है यहाँ पर ए सी के, और बेस है हमारे पास ए बी। हम ए सी लगाएंगे, वैल्यू हो गया seventeen divide by A B हमारे पास है एट। यह हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर।